हेलो, नमस्कार दोस्तों। आजकल आपने न्यूज़पेपर में, मीडिया में हर जगह काफ़ी सुना होगा कि हमारे देश की Economy है, इंडियन Economy है, वो काफ़ी स्लो डाउन नीचे से तेज़ी से जा रही है। तो आखिर क्या है इसके रीज़न, क्या है इसके सॉल्यूशन, एक एक करके हम प्रॉब्लम को जानेंगे और उसके जो भी सजेशंस हैं, आज तक गवर्नमेंट ने जो भी स्टेप उठाए हैं, कितने वो स्टेप उचित हैं, गवर्नमेंट को क्या और नए स्टेप लाने होंगे, कहाँ कहाँ गवर्नमेंट ने कमियाँ की हैं, गवर्नमेंट को किस तरीके से इस चीज़ से उभरना है, सारे स्टेप हम एक एक चीज़ें यहाँ पे कवर है वो करने वाले हैं। देखो, पहली चीज़ तो हमें ये पता होना चाहिए कि अभी Economy slowdown मतलब अभी Economy की जो ग्रोथ रेट जिस स्पीड से बढ़नी चाहिए थी वो उस स्पीड से नहीं बढ़ रही है। जैसे आपको पता होगा कि आईएमएफ, वर्ल्ड बैंक ने पहले क्या कहा था कि इंडिया की Economy है वो वर्ल्ड की सबसे fastest growing economy है, यानी कि इंडिया की जो इकोनॉमिक ग्रोथ रेट है वो लगभग सात परसेंट से ऊपर रहेगी। जबकि अगर अभी हम बात करें तो हमारे देश की Economy है उसकी ग्रोथ रेट सात परसेंट नहीं है, अभी पाँच परसेंट पे आ गई है। तो मतलब स्लो डाउन हो गई है, इस चीज़ को कहा गया है यहाँ पे स्लो डाउन, मतलब हमारी देश की Economy है उसकी ग्रोथ रेट कम हो गई है। ये ध्यान रखना, एक वर्ड आता है कि बार रेसेशन, या जिसे हम हिंदी में कहते हैं मंदी। मंदी या रेसेशन अलग चीज़ है, उसका मतलब ये होता है कि हमारी ग्रोथ रेट नेगेटिव चली गई है, मतलब हम बढ़ने की बजाय कम घट रहे हैं, वो होता है अलग चीज़। तो आपको ध्यान रखना है, Economy slowdown का मतलब ये होता है कि Economy की ग्रोथ रेट है वो जिस स्पीड से Economy बढ़नी चाहिए थी उस स्पीड से Economy है वो नहीं बढ़ पा रही है। इसके काफ़ी सारे रीजंस हैं। देखो, पहली बात तो ये आपने मीडिया में न्यूज़ चैनल काफ़ी कई बार गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज़ करते हैं, कुछ गवर्नमेंट का अच्छे से सपोर्ट करते हैं कि गवर्नमेंट ने ये नहीं किया, पुराने वाले गवर्नमेंट की खामी है। देखो, वो सही चीज़ें नहीं है। ऐसा नहीं है कि न्यूज़पेपर हमेशा आप सिर्फ और सिर्फ अपनी टीआरपी के चक्कर में लगे रहते हैं और कुछ ना कुछ जो सही इन्फॉर्मेशन होती है वो कंज्यूमर तक या आम लोगों तक नहीं पहुंच पाती है। तो आज हम उन्हीं कारणों को यहाँ पे खंगालने की कोशिश करेंगे कि भाई रीज़न क्या है। तो देखो, पहले तो थोड़ा हम देख लेते हैं एक बार कि Economy किस तरीके से काम करती है, फिर हम थोड़ा देखते हैं कि Economy कैसे हमारी स्लो डाउन हो रही है। तो एक बार तो हम ये मोटे मोटे फैक्ट देख लेते हैं। देखो, ये है कुछ साल का डाटा। अगर हम बात करें फाइनेंशियल ईयर की, अब सबसे पहली बात आप कुछ लोगों को पता नहीं होगा कि फाइनेंशियल ईयर कहाँ से कहाँ तक होता है। देखो, एक अप्रैल से फाइनेंशियल स्टार्ट होता है और इकतीस मार्च तक फाइनेंशियल ईयर है वो चलता है। तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए कि फाइनेंशियल ईयर कौन सा होता है, एक अप्रैल से स्टार्ट होकर इकतीस मार्च तक का ईयर है वो होता है, ना कि जनवरी से दिसंबर तक का। तो ये चीज़ आपको क्लियर होनी चाहिए। तो दो हज़ार चौदह का जो फाइनेंशियल ईयर था उसमें हमारे देश की यानी इंडिया की ग्रोथ रेट थी वो थी सिक्स पॉइंट फोर परसेंट। वहीं बात करें दो हज़ार पंद्रह में सेवन पॉइंट फोर, दो हज़ार सोलह में एट परसेंट, दो हज़ार सत्रह में एट पॉइंट टू, दो हज़ार अठारह में सेवन पॉइंट टू और दो हज़ार उन्नीस में उम्मीद की जा रही है कि सिक्स पॉइंट एट की उम्मीद की जा रही थी। जबकि अब की अब हमारी जो जीडीपी है वो आपको पता है उसकी ग्रोथ रेट है वो फाइव परसेंट तक आ गई है। आपको लगा हो कि भाई अभी तो दो हज़ार उन्नीस का फाइनेंशियल ईयर खत्म ही नहीं हुआ, इससे पहले कैसे पाँच परसेंट पे आ गई।
देखो क्या होता है कि जीडीपी हर तीन महीने में बेसिकली काउंट की जाती है, मतलब हर क्वार्टरली चेक किया जाता है कि भाई ग्रोथ रेट क्या चल रही है। तो अभी यानी कि अप्रैल 2019 से लेके अभी अप्रैल, मई, जून, जून तक का जो डाटा है वो, यानी आप बोल सकते हो कि 2019 जो फाइनेंशियल ईयर है इसके जो फर्स्ट क्वार्टर का डाटा है वो ये कह रहा है कि हमारे देश की ग्रोथ रेट है वो पाँच परसेंट पे आ गई है। अभी सेकेंड क्वार्टर का डाटा आना बाकी है, आज या मे बी कल भी एक दो दिन में आने ही वाला है। खैर जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तब तक अभी डाटा नहीं आया है। तो सेकेंड क्वार्टर का मतलब क्या हो जाएगा, अप्रैल मई जून का तो होगा फर्स्ट क्वार्टर, तो उसका मतलब हो जाएगा जुलाई अगस्त सितंबर, यानी कि जुलाई अगस्त और यहाँ पे हम बात करूँ उसका डाटा यहाँ पे आएगा सेकेंड क्वार्टर में, तो वो तो अभी आया नहीं है। बस ये केवल फर्स्ट क्वार्टर के डाटा पे कहा जा रहा है कि भाई हमारी ग्रोथ रेट जो 6.8 अगर हम रखने की बात कर रहे हैं तो वो तो 5 पे ही आ गई है। तो काफ़ी चिंताजनक ये बात सामने आ गई है यहाँ पे। तो कुछ चीज़ें आपको पता चल गई होंगी कि जीडीपी कैसे क्वार्टरली चेक की जाती है और अभी 2019 फाइनेंशियल ईयर की जो ग्रोथ रेट हमारी रही है वो 5% के पास है, वो पहुँच जा चुकी है। अब देखो इसके रीजन्स हम एक एक करके देखेंगे। अब थोड़ा हम पिछले क्वार्टर का ही चेक कर लेते हैं कि लास्ट क्वार्टर से क्या सीन चल रहा है। देखो 2019 की अगर हम बात करें तो फर्स्ट क्वार्टर में हमारी ग्रोथ रेट है वो आप यहाँ पे देख सकते हो, काफ़ी नीचे है, वो जा रही है। इसके बाद में आप देख सकते हो सेकंड क्वार्टर में 2019 में सात परसेंट पे आ गए, छः परसेंट पे, और अभी दो 2020 का फाइनेंशियल ईयर है उसकी आप ग्रोथ रेट यहाँ पे देख सकते हो कहाँ पे जाके टिक चुकी है, मतलब जो सेकंड इसका डाटा आप सामने आपको दिख रहा है। तो इससे ये चीज़ सामने हो गई कि भाई ग्रोथ रेट है वो कम तो हो रही है। अब हम इसके रीजंस जानेंगे। इससे पहले थोड़ा हम इकोनॉमी का जो कॉन्सेप्ट है वो समझ लेते हैं कि भाई इकोनॉमी कैसे काम है वो करती है। देखो सबसे पहली बात आपको पता होगा कि जीडीपी क्या होती है। जीडीपी का मतलब ये होता है कि एक साल, जीडीपी ध्यान रखना एक साल में काउंट की जाती है, कि एक साल किसी भी कंट्री में टोटल जितना प्रोडक्शन हुआ है, जितनी सर्विस हुई है, सब मिला के जो फाइनल वैल्यू है हमारे देश में कट पीट के, जैसे इंडिया ने कुछ इंपोर्ट किया, कुछ एक्सपोर्ट किया, इंडिया ने किसी को बाहर पैसे दिए, इंडिया ने कहीं से बाहर से अपने जो उधारी के पैसे थे वो वापस मिले हैं इंडिया को, वो सारी चीज़ें काट पीट के इंडिया का कितना टर्न हो रहा है उसको कहा जाता है जीडीपी। मतलब एक साल में हमारे देश में जितनी भी डोमेस्टिक प्रोडक्शन है, जितना भी कट पीट के बचा है लास्ट में, उसको जीडीपी कहते हैं। अब देखो जीडीपी में तीन बेसिकली इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। एक तो होता है कंज्यूमर, यानी कि उपभोक्ता, काफ़ी अहम रोल होता है, आपको पता है आम आदमी या हर आदमी कंज्यूमर तो है ही है। इसके बाद में होता है ये फॉर्मूला आपने इकोनॉमिक्स में खैर पढ़ा होगा थोड़ा, C plus I plus G plus X minus M, क्या है ये देखते हैं। सी का मतलब होता है यहाँ पे कंजप्शन, यानी कि प्राइवेट कंजप्शन। प्राइवेट कंजप्शन मतलब आम आदमी जो जो चीज़ें कंज्यूम करते हैं उसके आधार पे।
आई का मतलब होता है इन्वेस्टमेंट, मतलब हमारे देश में जैसे कि कोई भी फैक्ट्री है, आप ये जानते हो कि ये मान लो कि ब्रेड की फैक्ट्री लगाई है किसी ने, तो भाई साहब अगर ब्रेड की फैक्ट्री लगानी है तो उससे पहले उस आदमी को इन्वेस्ट तो करना पड़ेगा ना, लाख दो लाख तीन लाख कुछ रुपए इन्वेस्ट करेगा तभी तो फैक्ट्री चलेगी ना, तो वो हो गया एक तरीके से इन्वेस्टमेंट। मतलब आप बाद में पैसे क्रिएट करोगे बट पहले तो कुछ इन्वेस्टमेंट कर रहे हो ना, जैसे आपने गाड़ी ली उसको बाद में आप टैक्सी में चला रहे हो, तो वो एक तरीके का इन्वेस्टमेंट हो गया। इसके बाद में जी का मतलब होता है गवर्नमेंट, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर या गवर्नमेंट जो भी खर्चे करती है। देखो किसी भी कंट्री में गवर्नमेंट है वो बहुत बड़ी एक तरीके से कंज्यूमर होती है, आप बोल सकते हो, क्योंकि गवर्नमेंट के बहुत सारे ऑफिस होते हैं, बहुत सारे डिपार्टमेंट है और गवर्नमेंट काफ़ी चीज़ें बल्क में परचेज करती हैं। तो गवर्नमेंट का भी एक अहम रोल होता है कि भाई गवर्नमेंट कैसे क्या खर्चा कर रही है। एक्स का मतलब ये होता है कि भाई इंडिया है उसने कितना यहाँ पे एक्सपोर्ट कर रही है, और एम का मतलब होगा कितना वो इंडिया ने इंपोर्ट किया है। मतलब एक्सपोर्ट और इंपोर्ट का जो डिफरेंस है वो यहाँ पे लिया जाता है कि टोटल कितना है। अब देखो थोड़ा सा हम देखते हैं, ये डाटा है, देखो कुछ इंडिकेटर मैं आपको यहाँ दिखा रहा हूँ कि आपको पता चलेगा कि हमारे देश की Economy सच में पीछे है वो जा रही है। देखो ये 2018 का डाटा आपको इस वाले कलर में दिख रहा है, I hope ये पता चल रहा होगा। 2018 के डाटा में अगर हम देखें, कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं बस, कि हमारे देश में जो घरेलू कार सेल्स थी यानी कि डोमेस्टिक कार सेल थी वो 18% की ग्रोथ रेट से बढ़ रही थी। और अगर वहीं अभी हम बात करें 2019 के में, तो हमारे देश की जो कार डोमेस्टिक कार सेल थी वो माइनस तेईस परसेंट पे आ चुकी है, मतलब काफ़ी ज़्यादा रेपिडली घट चुकी है, आप देख सकते हो। इसके बाद में आप टू व्हीलर की सेल देखोगे तो वो देखो पिछले साल 15.9% की ग्रोथ रेट से बढ़ी थी, जबकि अब वो माइनस में 11.7% पे आ चुकी है। वहीं डोमेस्टिक जो ट्रैक्टर वगैरह होते हैं एग्रीकल्चर वगैरह में और जो प्रोडक्ट्स हो गए, उनकी ग्रोथ रेट पिछले साल थी वो थी 25.7% की, जबकि अब वो घट के माइनस फोर्टीन पॉइंट वन है वो आ चुकी है। इसके साथ ही जो घर वगैरह बेचने का डाटा है वो भी प्रॉपर है नहीं। बाकी आप ये देखोगे यहाँ पे ये बैंक से जो लोगों ने लोन लिया उसका, तो देखो पिछले साल बैंक से लोन लगने वाले की जो ग्रोथ रेट थी वो भी थी 17.9, जबकि इस साल घट के वो 16.6 पे आ चुकी है। तो देखो आपके सामने डाटा यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि लगातार देखो हर सेक्टर में एक तरीके से मंदी है वो आती जा रही है, मतलब ग्रोथ रेट मंदी का मतलब सॉरी मेरा यहाँ पे ये है कि ग्रोथ रेट है वो कम होती जा रही है, मतलब हमारी Economy की स्पीड है वो धीरे हो रही है। ये तो हमने कंजप्शन देख लिया। इसके बाद में थोड़ा इन्वेस्टमेंट का डाटा देखते हैं। देखो इन्वेस्टमेंट की बात आप यहाँ पे देख सकते हो, पिछले साल डोमेस्टिक जो कमर्शियल व्हीकल की सेल थी वो 51.6 की ग्रोथ रेट से बढ़ रही थी, जबकि अब वो माइनस में 9.5 पे आ चुकी है। इसके साथ ही अगर हम यहाँ पे और बात करें, जैसे रिवेन्यू अर्निंग है, रेल जो यात्रा भाड़े से, वो भी घट के 2.7% पे आ चुका है। तो ये आप देख रहे हो। और यहाँ पे आप देखोगे एक तरीके से न्यू इन्वेस्टमेंट है नए प्रोजेक्ट में, वो तो लगभग 80% तक कम हो गई है।
पिछले साल तो तेरह परसेंट की ग्रोथ रेट से बढ़ रही थी, जब अब वो घट के एटीन परसेंट कम आ चुकी है। वहीं पे आप और जो प्रोजेक्ट हैं कंप्लीटेड हुए हैं उनकी आप देखोगे तो वो भी एट फोर्टी एट परसेंट है, वो घट के आ चुकी हैं। गवर्नमेंट के अगर एक्सपेंडिचर की बात करें तो देखो गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर भी कम हो गया है। पिछले साल गवर्नमेंट के खर्चे थे वो थे twenty point one percent growth rate से बढ़ रहे थे, जबकि अब वो घट के काफ़ी पीछे आ गए हैं। ये आपको डाटा यहाँ पे दिख रहा है। ये बेसिकली क्वार्टर का आपको बता दूं, मतलब जो 2018 का फाइनेंशियल ईयर था पिछले साल का, उसका फर्स्ट क्वार्टर अप्रैल से जून तक का डाटा है, और वहीं इसी को कंपेयर किया गया है अभी 2019 के जो फाइनेंशियल ईयर चल रहा है इसके डाटा से कंपेयर किया गया है। नेट एक्सपोर्ट की बात करें तो देखो हमारा एक्सपोर्ट भी घट चुका है, एक्सपोर्ट माइनस में आ चुका है। तो ये चीज़ क्या शो कर रही है कि हमारे देश की जो इकोनॉमिक ग्रोथ रेट है वो स्लो डाउन आ चुकी है, इसी को लेके ये बात यहाँ पे की गई है। तो ये तो हमने मोटा मोटा आंकड़ा देख लिया। अब हम आगे चलते हैं कि भाई क्या ऐसे रीजंस हैं क्यों हमारे देश की इकोनॉमी की ग्रोथ रेट है वो स्लो डाउन हुई है। तो देखो आपको मैं बता दूं सबसे बड़ी चीज़ कि हर कंट्री की जो इकोनॉमी है ना वो डिमांड, इकोनॉमी में दो ही चीज़ें चलती हैं, एक तो होती है डिमांड और एक होती है सप्लाई। अब डिमांड और सप्लाई का अगर रेशियो गड़बड़ा गया ना तो मतलब इकोनॉमी में कुछ ना कुछ भूचाल आने वाला है। जैसे आप ये मान लो कि किसी भी इकोनॉमी में, ये मान लो कि इंडिया का एग्जांपल ले लो कि इंडिया में अगर सप्लाई कम हो गई, डिमांड बढ़ गई, इसका मतलब क्या हो जाएगा, महंगाई बढ़ जाएगी, चीज़ों के दाम बढ़ जाएंगे। क्यों? क्योंकि जिस रेट में सामान मिलना था चीज़ों की सप्लाई कम हो रही है। ये मान लो कि एक अनार सौ बीमार वाला सीन हो जाएगा, सप्लाई तो हो रही है एक अनार की, जरूरत है सौ लोगों को, तो मुंह मांगे दाम बढ़ेंगे, तो क्या होगा, महंगाई बढ़ जाएगी। और वहीं पे अगर डिमांड है वो घट जाए और सप्लाई बढ़ जाए तो क्या होगा, एक तरीके से मार्केट मंदा सा आ जाएगा। मंदे का मतलब चीज़ें तो मार्केट में अनाप शनाप पड़ी रहेंगी, खरीदने वाला कोई नहीं रहेगा, तो वो भी कहीं ना कहीं मार्केट के लिए सही नहीं है, क्योंकि आप देख सकते हो कि जो इंडस्ट्रीज़ हैं उनके लिए बहुत बड़ा ड्रॉबैक है वो हो जाता है। अब अभी जो हमारे देश में जो मंदी आ रखी है ना, उसका सबसे बड़ा रीज़न है कि डिमांड में कमी आ रही है। अब डिमांड में यानी कि लोगों की मांग है वो कम हो गई है। अब लोगों की मांग कम क्यों हुई है, कंजप्शन कम हुआ है। देखो इसके बहुत सारे रीज़न हैं, या तो लोग पैसे खर्च नहीं करना चाहते, या फिर जिन लोगों के पास पैसे हैं वो वेट कर रहे हैं कि कुछ इकोनॉमी में बहुत बड़ा बूम आए तो हम अच्छा इन्वेस्ट करें, या फिर लोग हैं उनके पास मतलब पैसे नहीं हैं। तो देखो काफ़ी ऐसे नहीं है कि सारे रीज़न नहीं है, कुछ कुछ रीज़न सारे मिला के ही मेजर प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं, कोई एक अकेला रीज़न इसके लिए जिम्मेदार है वो यहाँ पे नहीं है। ये हमने यहाँ पे चीज़ें जान ली। अब देखो मैं आपको बता दूं कि चाइना की ग्रोथ रेट है, आपको थोड़ा कुछ फैक्ट बता देता हूँ पहले कि मोदी जी ने भी कहा था कि 2024 तक हमें हमारे देश की Economy है वो पाँच ट्रिलियन डॉलर की Economy बनानी है, जबकि अभी हमारे देश की Economy है वो 2.5 से I think 3 के बीच में है, 2.5 से 3 ट्रिलियन डॉलर के बीच में हमारी Economy है, जबकि हमें बनानी है पाँच ट्रिलियन डॉलर। मतलब हमें हमें या आप बोल सकते हो इंडिया को ग्रोथ रेट काफ़ी ज़्यादा रखनी होगी। जबकि आप वहीं देखो चाइना की जो अभी करंट ग्रोथ रेट है वो I think 6.2 है, 6.2% के समथिंग चल रही है अभी इस क्वार्टर में। देखो 19-20 का डाटा आगे पीछे हो सकता है, बट अभी 6.2 की ग्रोथ रेट से आगे बढ़ रही है। जबकि चाइना की जो भी इकोनॉमी की साइज़ है वो है 12 ट्रिलियन डॉलर। मतलब आप कंपेयर करो इंडिया से तो इंडिया से लगभग पाँच गुना के आसपास आप बोल सकते हो कि चार पाँच गुना चाइना की इकोनॉमी है। आप देखो किसी भी कंट्री की इकोनॉमी जितनी जितनी साइज़ बड़ी होती है, मतलब जितनी बड़ी इकोनॉमी होती है, उसकी उतनी बड़ी ग्रोथ रेट को मेंटेन करना बहुत बड़ी बात होती है। यूएसए की जो इकोनॉमिक ग्रोथ रेट है ना, उसकी यूएसए की इकोनॉमिक ग्रोथ रेट है वो है लगभग थ्री परसेंट के आसपास। पर देखो उसमें रीजन है, क्योंकि यूएसए ऑलरेडी एक डेवलप कंट्री है और डेवलप कंट्री की ग्रोथ रेट ज़्यादा नहीं हो सकती क्योंकि उन्होंने ऑलरेडी हर चीज़ है वो अचीव कर ली होती है। जबकि वहीं पे चाइना की अगर हम बात करें तो चाइना की भी ग्रोथ रेट 6.2 परसेंट है, वो भी इकोनॉमी कितनी है, 12 ट्रिलियन डॉलर की कंडीशन में। मतलब चाइना काफ़ी अच्छा काम कर रहा है, इस चीज़ में कोई डाउट नहीं है। मैं देखो यहाँ पे चाइना की प्रशंसा की बात नहीं कर रहा, जो रियल फैक्ट है वो आपको यहाँ पे बता रहा हूँ कि चाइना ऐसे हालात में भी अपने देश की इकोनॉमी इनको मेंटेन कर रहा है, तो उसका मतलब कुछ ना कुछ उसकी इकोनॉमी में कहीं ना कहीं उनकी सरकार की Policy में दम तो है ही। अब हम चलते हैं आगे जो और हमारे फैक्ट हैं। देखो इकोनॉमी का सीधा सा मतलब ये है कि आगे अगर मार्केट में डिमांड नहीं होगी ना तो सप्लाई अपने आप कम हो जाएगी। आप सिर्फ एक एग्जांपल ले लो बिस्किट की, ये मान लो कि पार्ले जी कंपनी की बिस्किट की कंपनी है ये। अब ये देखो कि ये हर दिन या मान लो कि ये डेली है सौ पैकेट मार्केट में बिस्किट के भेज रही है और मार्केट में आराम से सौ पैकेट है वो खप रहे हैं, मतलब कंज्यूमर इनको खरीद रहे हैं। अब वहीं पे मार्केट में जो खरीदने वाले लोग हैं उनकी संख्या कम हो गया, वो कम खरीदने लग गए। वो ये मान लो कि सुबह बिस्किट नहीं खाने लग गए, पहले वो सुबह शाम दोनों टाइम बिस्किट खाते थे, अब मान लो कि वो एक ही टाइम खा रहे हैं। तो मार्केट में जो बिस्किट की डिमांड है वो मान लो कि लगभग साठ परसेंट तक आ गई, यानी सौ पैकेट ही, सौ पैकेट में से केवल साठ पैकेट ही बिक रहे हैं। तो ऑब्वियसली पार्ले जी कंपनी को चालीस बिस्किट के पैकेट कम बनाने पड़ेंगे। अगर ये ज़्यादा बनाएगी तो भाई इनको रखी ही क्यों, फालतू में बर्डन बढ़ जाएगा ना भाई। जब सप्लाई नहीं है तो ज़्यादा बना के प्रोडक्ट करेगी क्या, क्योंकि आगे अगर यहाँ पे प्रोडक्ट बनाएगी तो रॉ मटेरियल के लिए इनको पैसा देना पड़ेगा, लेबर के लिए भी पैसा देना पड़ता है, स्टोरेज के लिए भी पैसा, तो इनके लिए खर्चा बढ़ जाएगा। तो जितनी डिमांड उस हिसाब से ये प्रोडक्ट बनाएंगे, मतलब अब ये साठ बिस्किट के पैकेट बनाएंगे। अब अगर ऑब्वियसली साठ पैकेट बिस्किट के बनाएंगे, इसका मतलब क्या होगा, रॉ मटेरियल कम खरीदेंगे। रॉ मटेरियल कम खरीदेंगे इसका मतलब जिन भी किसानों से गेहूं वगैरह जो भी अनाज खरीदा जा रहा वो कम खरीदा जाएगा। इसका मतलब किसान के पास पैसे कमाएंगे, किसान के पास पैसे कमाएंगे तो आप थोड़ा साइकिल सोचो देखो घुमा के, किसान के पास पैसे कम है इसका मतलब वो मार्केट में खरीदारी कम करेगा, खरीदारी मतलब वो बिस्किट भी कम खरीदेगा। तो देखो साइकिल होगा ना एक, कि वो मतलब चीज़ें कम खरीदेगा तो और बिस्किट कम बिकेंगे। तो ये सारा कॉन्सेप्ट एक साइकिल में इकोनॉमी चलती है। वहीं आप दूसरी तरीके से सोच सकते हो कि पार्ले जी बिस्किट में जो वर्कर्स हैं उनको उनको जो पार्ले जी कंपनी है वो बाहर निकालने लग जाएगी, छटनी करेगी कि नहीं भाई हम ज़्यादा नहीं रखेंगे क्योंकि बिस्किट के पैकेट साठ ही बनाने पड़ रहे हैं हमें डेली, तो आप बाकी जाओ, तो वो लोग बेरोजगार हो जाएंगे। अब अगर वो बेरोजगार होंगे तो वो क्या होंगे, वो कुछ खरीदेंगे नहीं, तो फिर मार्केट में वही साइकिल चल गया ना, एक गोल चक्कर सा बन गया कि भाई वो लोग खरीदेंगे नहीं, इसका मतलब बिस्किट कम बिकेंगे, तो सारा कॉन्सेप्ट ऐसे चलता है। तो मतलब अभी क्या होता है, जब भी मार्केट में मंदी आती है, स्लो डाउन आता है, इसमें क्या होता है कि कंजप्शन में बहुत भारी डिमांड कमी है वो आ जाती है, और अभी हमारे देश में भी कंजप्शन में भारी कमी आ रखी है। ये तो हमने देख लिया। अब हम रीजन्स की तरफ चलते हैं। देखो मैं आपको पहले कह रहा हूँ कि रीजन्स कोई एक नहीं है, बहुत सारे रीजन्स मिलके ही सबसे बड़ी प्रॉब्लम वो क्रिएट करते हैं। जैसे कि कई लोग कहते हैं कि डिमोनेटाइजेशन की वजह से सब कुछ हुआ है। भाई अकेला डीमोनेटाइजेशन इसके लिए जिम्मेदार नहीं है, ना ही अकेला जीएसटी इसके लिए जिम्मेदार है। कुछ कुछ चीज़ें कहते हैं ना कि दो दो परसेंट, दो दो तीन तीन परसेंट मिलके सौ परसेंट क्रिएट होता है और वही फिर मेजर प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। सबसे बड़ी बात तो देखो ये है कि कंजप्शन कम हो गया है। आप जानते हो कि भारत की पॉपुलेशन लगभग 1.37 बिलियन के आसपास है, और ऐसे में इतनी बड़ी डिमांड कम हो जाए, मतलब लोग खरीद कम खरीदेंगे, इसका मतलब कंपनियां कम प्रोडक्ट बनाएंगी। अगर कंपनियां कम प्रोडक्ट बना रही हैं तो ऑब्वियसली वो लेबर्स को बाहर निकालेंगी, तो लेबर को बाहर निकालेंगे तो बेरोजगारी बढ़ेगी, तो लोग चीज़ें कम खरीदेंगे, कम खरीदेंगे तो फिर वही बात है कि इनको प्रोडक्शन कम करना पड़ेगा कंपनियों को, तो फिर और वर्कर बाहर जाएंगे, तो ऐसे प्रॉब्लम बढ़ती जाती है। इसके साथ ही इन्वेस्टमेंट फ्रीज हो गए हैं। देखो हमारे देश के अंदर जो इन्वेस्टमेंट है ना वो बहुत कम हो रहा है। इवन जो प्राइवेट वर्कर हैं, प्राइवेट जो लोग हैं, इंडस्ट्री आप बोल सकते हो कंपनी वाले, वो लोग भी इन्वेस्ट कम कर रहे हैं। गवर्नमेंट भी इतना इन्वेस्ट नहीं कर पा रही है, क्योंकि कुछ मार्केट में कहते हैं ना कि ऐसा लोगों को लग नहीं रहा कि कुछ आगे अच्छा होने वाला है। अच्छा होने का मतलब कि भाई बहुत अच्छा मुनाफा होने वाला है। देखो प्राइवेट इन्वेस्टर्स का मोटो तो यही होता है ना कि भाई उनको अच्छा खासा प्रॉफिट है वो मिले। इसी के साथ ही डीमोनेटाइजेशन का इफेक्ट है वो भी एक प्रॉब्लम है। एनपीए नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स है वो भी एक प्रॉब्लम है। इसी के साथ ही गवर्नमेंट के ऊपर बहुत बड़ी उधारी है वो भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, क्योंकि देखो गवर्नमेंट पे जब उधारी बढ़ती है ना तो गवर्नमेंट को थोड़ा रिस्क बढ़ जाता है कि यार ज़्यादा खर्चा करेंगे तो कहीं Economy है वो मतलब क्लेश या आप बोल सकते हो कि डाउन जा चली जाए बहुत ज़्यादा, तो गवर्नमेंट की उधारी भी काफ़ी ज़्यादा है, तो इसकी वजह से भी गवर्नमेंट है वो खर्चा करने में थोड़ी डर रही है कि यार ज़्यादा खर्चा करेंगे तो कहीं रिस्की ना हो जाए कि अपने पास कुछ पैसा बचे ही नहीं। इसके साथ ही जीएसटी का इम्प्लीमेंटेशन है उसमें भी काफ़ी कुछ कमियाँ रही हैं, वो भी एक रीज़न है। देखो मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, नीति आयोग के जो सीईओ हैं अमिताभ कांत, उन्होंने खुद ने ये चीज़ ऑफिशियली मानी है कि जीएसटी और जो यहाँ पे डीमोनेटाइजेशन यानी कि दो जो मेजर इकोनॉमिक रिफॉर्म किए गए थे हमारे देश में, इनकी वजह से भी Economy में स्लो डाउन आया है। उन्होंने ये नहीं बोला कि इनकी वजह से ही आया है, ये भी एक रीजन है। क्योंकि देखो डीमोनेटाइजेशन और जो जीएसटी है ना, इसका इम्प्लीमेंटेशन का जो रिजल्ट है ना, आउटकम, वो हमें पाँच चार साल या आठ दस साल बाद पता चलेगा कि भाई कितना अच्छा स्टेप था वो। अभी उसका पता नहीं चलेगा, अभी तो उसकी वजह से नेगेटिव इफेक्ट ही आएंगे स्टार्टिंग में तो कि हाँ भाई Economy है वो स्लो हो रही है।
बट ऐसा नहीं है कि डिमोनेटाइजेशन और जीएसटी का रिजल्ट नहीं आएगा, उसका रिजल्ट आएगा बट वो लंबे टाइम बाद, क्योंकि ये लॉन्ग टर्म इफेक्ट वाली चीज़ें हैं। डिमोनेटाइजेशन का इफेक्ट है वो लॉन्ग टर्म आता है, जीएसटी है वो बहुत बड़ा एक टैक्स रिफॉर्म था, तो इसमें काफ़ी टाइम लगेगा, तो उसका रिफॉर्म उसका रिजल्ट भी खैर आएगा। दूसरी देखो आपको बताएं कि हमारे देश में एक बिहेवियर चेंज का एक बहुत बड़ा इशू है कि लोग जो पुराना सिस्टम है ना उसी को फॉलो करना चाहते हैं, जबकि जीएसटी में आपको पता है कि सारा काम मतलब ऑनलाइन हो गया था टैक्स वगैरह को लेके। तो इसमें क्या है कि दुकानदारों को थोड़ा बर्डन से लग गया कि यार ये तो माथा पच्ची सा काम हो गया और ना ही कहीं ब्लैक मनी ज़्यादा खपा पा रही वगैरह वगैरह इशू आ गए थे। तो कुछ लोग जो ऐसे लोग हैं वो इस चीज़ का विरोध कर रहे हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि कुछ कमियां नहीं है, देखो कमियां बेशक ये रही हैं कि एक तो बहुत जल्दी जीएसटी जल्दबाजी में इंप्लीमेंट किया था, दूसरी बात ये कि इसमें जो वन कंट्री वन टैक्स की बात की थी ना, वन नेशन वाली, वो नहीं है, क्योंकि इसमें डिफरेंट टैक्स स्लैब हैं, तो उसमें लोगों को कन्फ्यूजन होता है कि कौन सा प्रोडक्ट कौन सी लिस्ट वगैरह में है। इसके साथ ही कुछ आइटम पे टैक्स बहुत ज़्यादा हो गए हैं, तो वो भी एक प्रॉब्लम हो जाती है। तो ऐसे काफ़ी प्रॉब्लम्स हैं जीएसटी की। एक है global slowdown. Global slowdown का आप एग्जाम्पल ले सकते हो ट्रेड वॉर वाला। यूएसए और चाइना में दोनों के बीच में ट्रेड वॉर चल रहा है। इसी के साथ ही ब्री ब्रिक एग्जिट है, उसमें यूके को एक आइसोलेट सा किया जा रहा है, तो वो भी एक रीजन है। क्योंकि देखो जो यूके जैसी कंट्रीज़ हैं, यूएसए जैसी कंट्रीज़ हैं, ये हमसे काफ़ी सारा सामान खरीदती हैं। अगर उन वो सामान कम खरीदेंगे हमसे, इसका मतलब हमारी एक्सपोर्ट कम होगा। एक्सपोर्ट कम होगा तो ऑब्वियसली गवर्नमेंट के पास फॉरेन जो है वो कम हो जाएगा, तो गवर्नमेंट आयात कम करेगी, तो मतलब महंगाई या काफ़ी सारी प्रॉब्लम है वो बढ़ जाती है, Economy स्लो डाउन आ जाती है। इसके साथ ही रिट्रीट ऑफ ग्लोबलाइजेशन। देखो रिट्रीट ऑफ ग्लोबलाइजेशन का आप एग्जाम्पल ऐसे समझ सकते हो कि कुछ टाइम पहले आपको पता होगा कि ट्रंप वहाँ से क्या कर रहे थे कि हम एच वन बी वीज़ा को हटाएंगे, ये इसको रूल्स है वो टाइट करेंगे, हम बाहरी किसी कंट्री के सदस्य को जॉब नहीं लेने देंगे वगैरह वगैरह। मतलब जो प्रोटेक्शनिज्म की जो Policy थी, जिसे आप हिंदी में कहते हो संरक्षणवाद, ऐसी Policy है वो भी कहीं ना कहीं ग्लोबलाइजेशन के अगेंस्ट है। क्योंकि देखो ग्लोबलाइजेशन क्या है, कोई भी पर्सन किसी भी कंट्री या कहीं भी जाके ऑल ओवर कंट्री में कहीं भी ट्रेड वगैरह कुछ भी कर सकता है, बिजनेस वगैरह। बट जो ऐसे स्टेटमेंट है प्रोटेक्शनिज्म वाले सॉरी ट्रम्प साहब के, वो कहीं ना कहीं क्या शो करते हैं कि वो अपनी ही Economy के बारे में सोच रहे हैं, बाहर के और लोगों के बारे में नहीं सोच रहे हैं, तो वो भी एक रीजन है। एफडीआई, देखो जब बजट इस बार पेश हुआ था, लगभग पाँच जुलाई को अपना बजट पेश हुआ था, तो उस बजट में एक्चुअली कुछ बातें ही थी, आपको बता देता हूँ। उस बजट में एक सबसे बात बड़ी बात आई थी एफडीआई को लेके, एफडीआई पोर्टफोलियो को बात आई थी। क्या है वो हम देखते हैं। उसमें कहा गया था कि जो पर्सन या जो प्राइवेट इन्वेस्टर्स जिनकी इनकम है वो लगभग दो करोड़ से ऊपर है, ध्यान रखना जो प्राइवेट वर्कर्स, प्राइवेट जो इन्वेस्टर्स वगैरह हैं जिनकी इनकम दो करोड़ से ऊपर है, उनके लिए ऊपर जो सरचार्ज लगता था, मतलब नॉर्मल तो टैक्स लग ही गया, टैक्स के ऊपर लगता है सरचार्ज, तो उस सरचार्ज की जो रेट थी ना वो पंद्रह परसेंट थी पहले, बट उसको बढ़ा के क्या कर दिया गया था, उसको बढ़ा के लगभग पच्चीस परसेंट कर दिया गया था। और एक एक आ गया था कि भाई जिनकी इनकम है वो पाँच करोड़ से ऊपर है, उनके लिए जो टैक्स है वो लगभग उस टाइम पे था पच्चीस परसेंट, उसको बढ़ा के कर दिया गया था थर्टी सेवन परसेंट। अब आप देखते हो कि प्राइवेट इन्वेस्टर वो तो देखो पैसे के लिए काम करता है, अगर उसका थर्टी सेवन परसेंट पैसा, ट्वेंटी फाइव परसेंट इतना बड़ा मात्रा में जो पैसा है वो टैक्स में चला जाएगा, तो वो ऑब्वियसली मतलब थोड़े न्यूट्रल से हो जाएंगे कि यार हम इतना इन्वेस्ट क्यों करें, क्यों फालतू में इतना रिस्क लें, इतनी माथापच्ची, इतना मोटा पैसा यहाँ इंडिया में इन्वेस्ट करें। तो वो भी एक रीज़न है। लगभग देखो ये है कि जब से ये स्टेटमेंट आया था मतलब बजट में, उसके बाद से अभी तक सात हज़ार करोड़ के आसपास जो पैसा है वो इंडिया से एफडीआई के थ्रू निकाल लिया गया है। खैर इसका जो रिजल्ट है वो अभी इतना नहीं देखने को मिला जितना लॉन्ग टर्म में मिलेगा, क्योंकि एफडीआई है ना वो उसका रिजल्ट लॉन्ग टर्म में आता है। ये चीज़ें आपको ध्यान में रखना है। और देखो किसी भी Economy होती है ना उसका सडन रीजन नहीं होता economic slowdown का, उसके रीजन काफ़ी पहले से शुरू हो जाते हैं। बस दिक्कत ये होती है कि गवर्नमेंट से कई बार उनको चेक नहीं कर पाती हैं, जो इंडिकेटर होते हैं कि Economy slowdown में जा रही है हमें चेक करना चाहिए, तो वो एक प्रॉब्लम हो जाती है। अब एक रीजन आप लिख सकते हो फ्लड। देखो फ्लड आपको लगाओ कैसे, क्योंकि देखो आप पिछले एक दो साल में आप देखोगे नया तो इंडिया के ऑलमोस्ट हर स्टेट में काफ़ी बड़ी मात्रा में फ्लड, इवन मुंबई में आपने फ्लड देखी, इसके साथ चेन्नई में दो तीन साल से लगातार फ्लड आ रही है, बिहार में इन एरियो में। तो यहाँ पे क्या होता है, टूरिज्म या आप बोल सकते हो जो पर्यटन है वो काफ़ी कम हो जाता है, लोग हैं वो बिजनेस वगैरह उनके ठप पड़ जाते हैं, दुकानें वगैरह सब कुछ, तो कहीं ना कहीं ऑब्वियसली इकोनॉमिक ग्रोथ रेट में बैरियर तो लग ही जाता है ना। इतना बड़ा खैर रीजन नहीं है, बट इसकी वजह से इनडायरेक्टली काफ़ी बड़े नुकसान होते हैं, लोगों के घर बह जाते हैं, लोगों के घर खराब हो जाते हैं, उनका घर के अंदर जो सामान सारा खराब हो जाता है, तो उस कंडीशन में उनके पास पैसे नहीं बचते हैं, तो ऑब्वियसली वो सामान एक्स्ट्रा क्यों खरीदेंगे। तो मतलब कहीं ना कहीं बड़ी प्रॉब्लम ये भी एक रीज़न है वो आ गए हैं। तो ऐसे मैंने आपको काफ़ी सारे रीजन्स हैं वो बता दिए हैं। अब देखो एनपीए की प्रॉब्लम की बात करें, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स हैं काफ़ी ज़्यादा हो गया था। अब हुआ क्या, बैंकों को डर लगने लग गया कि भाई अगर हम हर किसी को लोन देने लग गए तो क्या होगा, हमारा एनपीए बढ़ सकता है, तो हमारे ऊपर मतलब गवर्नमेंट है वो कुछ ना कुछ अंगुली करेगी, इसलिए बैंक है वो लोन देने से डरते हैं। अब अगर बैंक लोन नहीं देंगे तो भाई मार्केट में इन्वेस्टर वो पैसे कहाँ से इन्वेस्ट करेगा, ऑब्वियसली प्रॉब्लम तो वो आने वाली है ना। इसी के साथ ही मार्केट में जो फास्ट मूविंग कंज्यूमिंग गुड्स होते हैं, मतलब जो डेली कंज्यूम हो जाते हैं, जैसे दूध, छाछ, दही, ब्रेड, पनीर ईटीसी वगैरह, ये इनके भी डिमांड है वो काफ़ी कम हो गई है। रीज़न ये कि मार्केट में पैसा इतना नहीं है, एक्सपोर्ट में कमी है, वो हमने इंडिकेटर देखा था कि एक्सपोर्ट लगातार कम होता जा रहा है, क्योंकि एक्सपोर्ट में लोगों को इतना वो दिख नहीं रही है, गवर्नमेंट इतना उसको प्रमोट नहीं कर पा रही है। और अहम बात है ऑटोमोबाइल सेक्टर में कमी। अब देखो जो मीडिया है वो ऑटोमोबाइल सेक्टर को काफ़ी ज़्यादा फोकस कर रही है कि भाई ऑटोमोबाइल सेक्टर है उसमें भारी कमी है।
देखो जो ये ऐसी इंडस्ट्री है ना, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री, ये बहुत से लोगों को रोजगार देती है। आप एक एग्जाम्पल लो सिर्फ किसी भी से भी, ये मान लो कि कोई भी टाटा कंपनी का एग्जाम्पल ले लो, टाटा कंपनी कार बना रही है। अब देखो टाटा कंपनी ऐसा नहीं है कि सारे कार के सारे पुर्जे खुद ही बनाती है, काफ़ी सब और भी छोटी मोटी कंपनियां होती हैं जो क्या करती हैं, इसको पुर्जों की सप्लाई करती हैं। जैसे कोई कंपनी इसको टायर दे रही है, कोई कंपनी इसको जो मेटल है वो लोहा है वो प्रोवाइड करवा रही है, कोई कंपनी इसको गियर बॉक्स बना के दे रही है, कोई कंपनी इसको इंजन के लिए मटेरियल दे रही है, कोई कंपनी इसको नट बोल्ट दे रही है। इस तरीके से कोई कंपनी सीट बेल्ट वगैरह ऐसे सामान दे रही है। मतलब एक कंपनी स्टार्ट होती है तो उसके साथ बहुत सारी कंपनियां, एक आप बोल सकते हो स्टार्ट है वो हो जाती हैं, जो इस पर डिपेंड है वो होती हैं। अब अगर टाटा की मार्केट में सप्लाई या टाटा के प्रोडक्ट्स मार्केट में या मान लो कि गाड़ियां बिकनी कम हो गई, तो ऑब्वियसली ये कंपनी क्या करेगी, टाटा एक तो खुद अपने वर्कर्स को बाहर निकालेगी कि भाई इतने वर्कर नहीं चाहिए। इसी के साथ ही ये जो सामान खरीदती है और कंपनियों से, इनसे सामान कम खरीदेगी, तो या तो ये कंपनियाँ नई नई कंपनियाँ तो बंद हो जाएगी घाटे में जाने के चक्कर में, या फिर ये भी वर्कर्स को बाहर निकालेंगी। तो देखो बेरोजगारी बढ़ रही है, मतलब ये वर्कर सारे बाहर निकल रहे हैं। ये मान लो कि एक कंपनी से सौ सौ वर्कर भी बाहर जा रहे हैं, तो बहुत सारे वर्कर हो गए ना। ये तो मैंने एक आपको टाटा का एग्जाम्पल बताया, बहुत सारी कंपनी है, टाटा है, महिंद्रा है, एल एन टी है, इसके साथ ही अशोका लेलैंड है, मतलब वगैरह वगैरह बहुत सी कंपनियां। अब अगर यहाँ से जो लोग बेरोजगार होकर बाहर जा रहे हैं, उनके पास पैसा है नहीं, तो वो मार्केट में कुछ खरीद नहीं पाएंगे। अगर वो लोग मार्केट में कुछ खरीदेंगे नहीं तो ऑब्वियसली मार्केट के अंदर डिमांड कम ही है ना। डिमांड कम है तो वही बात है कि कंपनियां प्रोडक्ट और कम बनाएंगी, और कम बनाएंगी तो और वर्कर को बाहर निकालेंगी, तो और कम लोग खरीदेंगे, तो मतलब एक साइकिल सा चल जाता है। इसमें गवर्नमेंट को हस्तक्षेप करना पड़ता है। क्या करना है वो हम आगे सोल्यूशन में देखने वाले हैं। इसके साथ ही जीएसटी का प्रभाव हमने डिस्कस कर लिया और फ्लड पर्यटन टूरिज्म हमने देख लिया। अनएम्प्लॉयमेंट रेट है वो देखो इस बार सिक्स परसेंट के आसपास है, वो जा चुकी है, तो वो भी काफ़ी चिंताजनक बात है, क्योंकि जितनी ज़्यादा बेरोजगारी होगी कंजप्शन उतना ही कम होता जाता है, क्योंकि लोग बहुत कम चीज़ें मार्केट से खरीदते हैं। और इम्पोर्टेंट बात ही सर्विस सेक्टर जो कि आज के टाइम पे इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट होता है, सर्विस सेक्टर में भी काफ़ी मंदी है वो आ रही है। मतलब वहाँ पे भी आप देख सकते हो टूरिज्म जब कम हो रहा है तो ऑब्वियसली इस चीज़ का फ़र्क पड़ेगा, होटल इंडस्ट्री पे फ़र्क पड़ेगा, होटल के साथ आप बोल सकते हो और भी जो बार हैं पब, इन भी चीज़ों पे भी फ़र्क है वो पड़ता है। बाकी एफ डी I में मैंने आपको बताया कि सरचार्ज बढ़ा दिया था, तो ये भी एक रीजन हो गया था। पोर्टफोलियो निवेशक थे, इन्वेस्टर्स थे, उनको डर लगने लगा तो उन्होंने पैसे मार्केट से निकालना शुरू कर दिया था। ये हमने कुछ फैक्ट हैं वो देखे। अब हम यहाँ पे ये देखते हैं कि कौन-कौन से ऐसे इंडिकेटर हैं, मतलब हम संकेतक की तरफ जाने की कोशिश करते हैं कि भाई कौन-कौन से ऐसे इंडिकेटर हैं जिनसे हमें पता चल सकता है कि हमारे देश की Economy slowdown चल रही है। पहली, पहला फैक्ट तो आप ये देख सकते हो यहाँ पे कि प्रोडक्शन, कि कंपनियों की प्रोडक्शन ग्रोथ रेट है वो कैसी है, मतलब प्रोडक्शन ग्रोथ रेट पॉजिटिव है नेगेटिव है। अगर किसी भी कंपनी की प्रोडक्शन उत्पादन की ग्रोथ रेट है वो कम हो रही है, इसका मतलब उत्पादन कम हो रहा है, सीधी सी बात है मार्केट में सप्लाई या मार्केट में डिमांड बहुत कम है, इसलिए सप्लाई भी कम करनी पड़ रही है, इसका मतलब मार्केट मंदा जा रहा है। कंजप्शन ग्रोथ रेट, मार्केट में अगर लोग कंज्यूम करने की ग्रोथ रेट या कंज्यूम करना कम कर देंगे तो पता चल जाएगा कि मार्केट में मतलब सुस्ती है वो आ रही है। निर्यात कम में वृद्धि रेट, अगर निर्यात बढ़ रहा है इसका मतलब क्या है, लोगों के पास अच्छे खासे पैसे आ रहे हैं, पैसे आ रहे हैं इसका मतलब खर्च करेंगे, खर्च करेंगे तो ऑब्वियसली Economy बढ़ेगी, मतलब ग्रोथ रेट बढ़ती है। निर्यात अगर कम हो रहा है इसका मतलब सीधी सी बात यह है कि लोगों के पास परचेजिंग पावर या पैसे कम रहेंगे तो वो चीज़ें कम खरीदेंगे, मतलब पता चल जाएगा Economy का। इसके साथ ही इन्वेस्टमेंट, देखो अगर इन्वेस्टमेंट कम हो रहा है तो सीधी सी बात है कम इंडस्ट्री लगेंगी, कम दुकानें बिजनेस खुलेंगे, तो लोगों के पास पैसा कम होगा, लोग ज़्यादा चीज़ें नहीं खरीद पाएंगे, तो ये चीज़ें पता लगा। इसी के साथ ही आप देख सकते हो टैक्स कलेक्शन, गवर्नमेंट भाई टैक्स कितना कलेक्ट कर रही है। तो देखो इस बार जो जीएसटी से टैक्स कलेक्ट किया गया है वो भी बहुत कम रहा है, लगभग एक लाख करोड़ से भी कम रहा है, मतलब बजट में जितना अनुमान किया गया था उससे कम है वो टैक्स कलेक्शन हुआ है। तो इससे पता चल रहा है कि ग्रोथ रेट है वो कम हो रही है, क्योंकि भाई जितना ज़्यादा सामान बिकेगा उतना ही टैक्स आएगा ना, जब सामान ही कम बिक रहा है तो ऑब्वियसली टैक्स भी कम आना है, तो इससे भी पता चलता है। तो ये कुछ इंडिकेटर थे, तो आप इन इन इंडिकेटर्स को ध्यान में रख सकते हो। अब हम आगे देखते हैं सॉल्यूशंस की तरफ कि भाई अब Economy में स्लो डाउन तो बहुत देख लिया, अब सॉल्यूशंस की तरफ हम आगे चलते हैं। देखो सबसे पहली बात तो ये है, और गवर्नमेंट ने जो स्टेप, पहले तो हम ये देखते हैं सॉल्यूशन और फिर देखते हैं गवर्नमेंट ने स्टेप क्या उठाए हैं। एक तो देखो ये है कि हमें मार्केट में मांग, यानी कि हमें मार्केट में डिमांड को बढ़ाना होगा। मार्केट में डिमांड इंक्रीज करनी है, मतलब लोगों के पास पैसा आना है। लोगों के पास पैसा आप गवर्नमेंट फ्री में तो दे नहीं सकती सबको। इसके लिए देखो क्या है कि जैसे मनरेगा जैसे स्कीम्स है ना, इनको उनके ऊपर ज़्यादा फोकस किया जाए, या फिर कोई ऐसे प्रोग्राम्स लाए जाएं जिनके थ्रू लोगों के पास पैसा पहुंचे। देखो फ्री में तो पैसा देना बहुत गलत है, मतलब कुछ इनडायरेक्टली कुछ ऐसे मेथड किया जाए कि लोगों के पास पैसा आए। अब उसके लिए गवर्नमेंट साम दाम अलग अलग मेथड यूज़ कर सकती है। जैसे कि एक बेस्ट एग्जाम्पल मैंने आपको बताया मनरेगा, क्योंकि मनरेगा में लोगों को पैसे मिलेंगे मजदूरी में और उन पैसों से वो मार्केट में सामान खरीदेंगे तो ऑब्वियसली डिमांड बढ़ेगी, डिमांड बढ़ेगी तो वही बात है कंपनियों में वो रोजगार भी बढ़ेंगे और प्रोडक्शन बढ़ेगा, ग्रोथ रेट बढ़ेगी वगैरह वगैरह साइकिल चलेगा। इसके साथ ही हम यहाँ पे बात करें कि कुछ ना कुछ एक ऐसा मॉनेटरी Policy में रिफॉर्म लाने होंगे। अब देखो जैसे कि गवर्नमेंट ने, आरबीआई ने रेपो रेट कम किए थे, तो रेपो रेट कम करने से क्या हो जाएगा, मार्केट में लोन सस्ते हो जाए, बैंकों को लोन है वो सस्ता मिलेगा आरबीआई से। अगर बैंकों को खुद को आरबीआई से पैसे सस्ते में मिल रहे हैं तो वो मार्केट में सस्ता लोन देंगे। अगर मार्केट में सस्ता लोन देंगे तो लोग ज़्यादा जल्द लोन लेंगे क्योंकि सस्ता मिल रहा है, तो वो इन्वेस्ट करेंगे या तो या कुछ खरीदेंगे, तो मार्केट में मतलब बूम है, तेज़ी है, वो आएगी। तो इस तरीके से मैं मॉनेटरी Policy में रिफॉर्म, ये मैंने आपको एक पॉइंट बताया कि भाई मॉनेटरी Policy में ऐसे रिफॉर्म ला सकते हैं। अलग अलग मेथड्स होते हैं, इसी के साथ हम बात करें कि और भी सारे गवर्नमेंट को पैकेज लाने होंगे जो भी गवर्नमेंट लेके आई है। और इम्पोर्टेंट बात ये कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, जैसा मैंने आपको बताया ना, एक कार निर्माता कंपनी होगी वगैरह है, तो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में जॉब क्रिएट करनी होगी, क्योंकि इससे हमारे देश में इंफ्रास्ट्रक्चर भी बढ़ेगा मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर से, और इसी के साथ लोगों को रोजगार मिलेगा और इससे इकोनॉमिक ग्रोथ रेट भी बढ़ेगी। तो देखो, लोगों को रोजगार मिलेगा, साथ में इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ रहा है तो उसका इनडायरेक्टली भी बहुत बड़ा बेनिफिट है, वो होता है लोगों को घर वगैरह मिलेंगे, काफ़ी सारे फायदे होते हैं। जैसे मान लो कि गवर्नमेंट है वो घर बनाना शुरू कर दे लोगों के लिए, अब अगर घर बन रहे हैं तो सीमेंट इंडस्ट्री की भी डिमांड बढ़ जाएगी, ईंट इंडस्ट्री की डिमांड, पत्थर, टाइल वगैरह, सैनिटरी आइटम्स वगैरह की, तो कुल मिला के फ़ायदा ही तो होगा ना। तो इस तरीके से मांग को क्रिएट है वो किया जा सकता है। इसी के साथ ही जो रोड कॉरिडोर हैं, बाकी इंफ्रास्ट्रक्चर हैं, इन पे फोकस किया जाए, जैसे कि जो फ्रेट कॉरिडोर है रेलवे के, इनके ऊपर। अब अगर देखो गवर्नमेंट अगर ये कॉरिडोर वगैरह बनाएगी, सड़क वगैरह, तो उनका क्या होगा, गवर्नमेंट पैसे खर्च करेगी, पैसे खर्च करेगी तो मतलब वहाँ पे वर्कर्स जो लेबर काम करेगी उसको पैसे मिलेंगे, तो वो मार्केट में चीज़ें खरीद पाएगी, तो मतलब मार्केट में डिमांड बढ़ेगी। सीधी सी बात ये है। क्योंकि देखो जब भी Economy slowdown होती है, मैंने आपको बताया कि हमें एट एनी कॉस्ट डिमांड बढ़ानी होती है। जब डिमांड बढ़ जाएगी ना तो सप्लाई तो अपने आप है, वो इन्वेस्ट है वो तो अपने आप आना शुरू हो जाता है। क्योंकि जब कस्टमर जो इन्वेस्टर्स हैं उनको लगेगा कि भाई हम पैसा यहाँ इन्वेस्ट करेंगे तो अच्छा खासा रिटर्न मिल रहा है, तो वो पैसा तो इन्वेस्ट कर लेंगे। इन्वेस्टर्स तो बहुत तरीके से मिल जाते हैं, बट डिमांड बढ़ाना बहुत बड़ी बात है, वो होती है। इसके साथ ही और हम बात करें कि जैसे कि गवर्नमेंट को जो टैक्स रेट है जीएसटी की, उसमें फोकस करना चाहिए। जो टैक्स रिफॉर्म है वो लेके आना चाहिए, टैक्स का मेथड वो ईजी होना चाहिए, काफ़ी प्रोडक्ट्स महंगे हो गए उनको सस्ते रेट में लेके आना चाहिए और मार्केट में उनको बूम पे लाना है, तो ऐसे साम मेथड यूज करने होंगे। इसी के साथ ही अफोर्डेबल कार लोगों को प्रोवाइड करानी है। अब देखो अफोर्डेबल कार कैसे, अगर कार सस्ती बनेगी तो लोग ज़्यादा खरीदेंगे। और मैंने आपको बताया कि कार जो सेक्टर या ऑटोमोबाइल सेक्टर की बात करें, बहुत बड़ा सेक्टर होता है, क्योंकि इसमें बहुत बड़ी मात्रा में लोगों को जॉब मिलती है। तो अगर लोगों की कार ज़्यादा बिकेंगे तो क्या होगा, ऑब्वियसली कार ज़्यादा बिक रही है, इसका मतलब क्या है कि मार्केट में तेज़ी आ रही है, लोगों के पास पैसे खर्च कर रहे हैं, तो वही वो कार खरीदेंगे, तो उसके लिए उन्होंने डीजल पेट्रोल और भी सामान खरीदेंगे और और भी छुटमुट का सामान खरीदते रहेंगे, तो इसका भी एक बहुत बड़ा बेनिफिट होता है। देखो इंडिया में अगर एवरेज लगा जाए तो हर आई थिंक हज़ार लोगों पे सौ लोगों के या सौ एक सौ दस के आसपास लोगों के पास मतलब व्हीकल्स होते हैं, जबकि वहीं पे यूएसए में हज़ार लोगों में से आठ सौ के पास कार वगैरह वो होती हैं। तो मतलब हमारे देश में ऑटोमोबाइल सेक्टर में डिमांड कम है, इसकी वजह से भी बहुत बड़ी प्रॉब्लम है वो क्रिएट हो रही है। इसके साथ ही डायरेक्ट टैक्स है, डायरेक्ट टैक्स सॉरी।
तो डायरेक्ट टैक्स है इसको भी कम करना होगा ताकि लोग हैं ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स पे करेंगे, जिससे मार्केट में है वो पैसा अच्छा खासा लोगों के पास पैसा रहेगा तो वो खर्च करेंगे, तो वो घूम फिर के गवर्नमेंट के पास ही आना है। इसी के साथ ही हम जो फार्मर्स की इनकम है ना उसको बढ़ाना है, क्योंकि देखो मैक्सिमम हमारे देश में भी लोग एग्रीकल्चर पे डिपेंड करते हैं। अगर एग्रीकल्चर में फार्मर्स की इनकम बढ़ेगी तो वो लोग ज़्यादा सामान खरीदेंगे, तो ऑब्वियसली डिमांड बढ़नी शुरू हो जाएगी। तो इसलिए जैसे कि गवर्नमेंट ने अभी शुगर जो फार्मर्स हैं उनके जो बकाया थे लगभग पच्चीस हज़ार करोड़ वो देने की बात की। तो इसी तरीके से और जो फार्मर्स हैं जैसे कि उनके लिए गवर्नमेंट ने उड़ीसा में कालिया स्कीम लेके आई थी वगैरह, तो ऐसी स्कीम्स लेके आनी चाहिए ताकि किसानों के पास पैसा पहुंचे, उनकी पॉकेट्स में दाम पहुंचे, ताकि वो कुछ ना कुछ खरीदने लायक हों। इसी के साथ एफडीआई में छूट देनी चाहिए, जैसे कि अभी बजट में एफडीआई पे लिमिट लगाई गई थी टैक्स वगैरह को लेके सरचार्ज को, तो वो ऐसा नहीं, उससे कुछ ना कुछ छूट देनी चाहिए एफडीआई में, तो उससे भी हमारे देश में इन्वेस्टमेंट आएगा, तो ऑब्वियसली मार्केट में फ़र्क है वो पड़ने वाला है। इसी के साथ ही बैंकों को मर्ज करना। अब देखो बैंकों का मर्जर है वो एक सॉल्यूशन है, उसके साइड इफेक्ट हैं वो एक अलग चीज़ है, वो हम आगे अलग टॉपिक पे डिस्कस करेंगे। बट ये जो बैंकों में रिफॉर्म लाए जा रहे हैं ये लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन है, इसका भी इफेक्ट बहुत जल्दी देखने को नहीं मिलेगा, थोड़ा लंबे टाइम बाद है वो आने वाला है। क्योंकि देखो जब बैंकों को मर्ज करते हैं तो पॉजिटिव तो जैसे आपको बताऊं कि पॉजिटिव तो ये होता है कि बैंकों की जो कॉस्ट होती है, डेली लागत होती है खर्चे वगैरह की, वो कम हो जाती है। बट नुकसान में ये होता है कि भाई एक बैंक जो घाटे में चल रहा है, एक बैंक जो फायदे में चल रहा है, तो जो फायदे वाले वर्कर्स हैं ना उनको अगर लगेगा कि यार हम दोनों को मर्ज करें तो क्या होगा, फायदे वाले सोचेंगे यार हमने तो फालतू में काम किया, हम तो घूम फिर के वापस जीरो पे आ रहे हैं। मतलब मोटिवेशन या फिर वर्क कल्चर की काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स भी आती हैं, वो एक अलग टॉपिक हो जाता है। इसी के साथ ही इकोनॉमी में बहुत बड़े रिफॉर्म्स हैं वो बड़े लेवल पे लाने होंगे। सॉफ्ट Policy है गवर्नमेंट को लानी होगी। मार्केट में लिक्विडिटी, तरलता, तरलता मतलब मार्केट में पैसे का कैश फ्लो है वो बढ़ाना होगा। इसी के साथ ही Economy है, इसके अंदर हमें देखना होगा इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को बढ़ाना होगा, मतलब लोगों की मांग, मांग डिमांड को बढ़ाने के लिए हमें कुछ ऐसे नए नए प्रोजेक्ट्स लेके आने होंगे ताकि लोग उसमें रुचि दिखाएं, लोग उसमें इन्वेस्ट करें, खर्चा करें, ताकि इस Economy वो थोड़ी आगे बढ़े। अब बात ऐसी गवर्नमेंट ने क्या स्टेप उठाए वो भी हम देख लेते हैं। देखो गवर्नमेंट की अगर स्टेप की अगर हम बात करें तो गवर्नमेंट ने एक तो बैंकों को सत्तर हज़ार करोड़ रुपए देने की बात हो गई है, बट देखो सत्तर हज़ार करोड़ रुपए बैंकों को एक साथ नहीं मिलेंगे, वो एक टाइम पीरियड में मिलेंगे धीरे धीरे करके, मतलब उसका अभी सडन इफेक्ट नहीं आ पाएगा। इसी के साथ ही हाउसिंग जो फाइनेंस कंपनीज है ना, इनको तीस हज़ार करोड़ रुपए अलग से दिए हैं कि हाउसिंग वगैरह को बनाने के लिए, बट देखो इसी का इफेक्ट भी धीरे धीरे आएगा, अभी नहीं आने वाला।
देखो अभी जो हालात है ना हमारे देश की Economy के, इन सारे हालात में आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे न कैसे कस्टमर या आप बोल सकते हो कि आम आदमी के पास पैसा होना चाहिए ताकि वो मार्केट में कुछ खरीदने लायक हो और कुछ ना कुछ इन्वेस्ट भी करें। तो इसका मतलब क्या है कि गवर्नमेंट को कुछ सडन स्टेप उठाने होंगे जिनका तुरंत रिजल्ट आए, जैसे कि कोई प्रोजेक्ट वगैरह स्टार्ट कर दे गवर्नमेंट बड़ा जिसमें वर्कर्स को जॉब वगैरह मिले, या फिर कुछ ना कुछ और नए मेथड हो, इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट किया जाए प्राइवेट इन्वेस्टर्स वगैरह को, तो ऐसा कुछ ना कुछ मेथड है वो लाना होगा। एंजल इन्वेस्टर्स हैं उनको सपोर्ट करना होगा। अभी देखो हमारे देश में बजट में जो एंजल इन्वेस्टर्स थे ना, इनके ऊपर भी टैक्स लगाने की बात की गई थी एंजल फंड पे, तो उसकी वजह से भी जो इन्वेस्टर्स हैं वो <coughs> सॉरी जो एंजल इन्वेस्टर हैं वो खतरा रहे हैं कि यार हम पैसे इन्वेस्ट करें या नहीं करें, तो वो भी एक बड़ी प्रॉब्लम यहाँ हो जाती है। और जो एमएसएमई सेक्टर है, देखो एमएसएमई सेक्टर है, micro small and medium enterprises, जिसमें मेनली इनफॉर्मल जॉब काफ़ी ज़्यादा होती हैं, इसमें क्या है कि डीमोनेटाइजेशन और जीएसटी के बाद काफ़ी ज़्यादा लोगों की जो जॉब है वो चली गई हैं, तो वहाँ पे रोज़ बहुत बेरोजगार हो गए हैं। तो गवर्नमेंट को कुछ ऐसे स्टेप उठाने चाहिए कि भाई जीएसटी का इफेक्ट कम से कम हो और डीमोनेटाइजेशन से जो प्रॉब्लम क्रिएट हुई है उसका सोल्यूशन किया जा सके। तो गवर्नमेंट को कुछ ऐसी Policy की तरफ अग्रसर है वो होना है। I hope आपको ये आर्टिकल समझ में आ गया होगा। अब देखो बात ऐसी है कि कुछ लोग ये कह रहे हैं कि म्यूचुअल फंड है उसकी वजह से भी प्रॉब्लम आ रही है। देखो म्यूचुअल फंड की बात ऐसी है कि म्यूचुअल फंड में तो लोगों के पास जब पैसे होते हैं लोग अपनी इच्छा से इन्वेस्ट करते हैं। म्यूचुअल फंड से कोई लेना देना नहीं होता कि भाई म्यूचुअल फंड डायरेक्टली किसी चीज़ में हस्तक्षेप करें। हर चीज़ें देखो Economy मैंने आपको I hope सारे एक एक पॉइंट है वो क्लियर कर दिए हैं। अगर आपको फिर भी कोई डाउट होता है इसके रिगार्डिंग तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए। तो ये थी आज की हमारी डिस्कशन। तो फिलहाल के डिस्कशन में इतना ही है। तो thank you, thank you very much for discussion.